नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Rahul Mishra and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला। दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा Top 5 accessories जो आपके Car के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, और अगर ये Top 5 accessories आपके Car में नहीं है तो आपका Car एकदम बेकार है। दोस्तों खास तौर पे जब एक आप नया गाड़ी खरीदते हैं ना, तो शोरूम में जाते हैं, शोरूम में जब कोटेशन आपको मिलता है उसमें रहता है शोरूम प्राइस, आरटीओ, इंश्योरेंस, उसके साथ साथ एक मोटा अमाउंट रहता है जो कि है एसेसरीज का। अब कई सारे कंपनी में क्या होता है कि कहीं चालीस हज़ार का, कहीं पचास हज़ार का, कहीं साठ हज़ार का एसेसरीज थोप देते हैं और कस्टमर एकदम कंफ्यूज जाता है, क्योंकि एकदम अनजान होता है, एकदम नया रहता है और खुद कस्टमर को पता नहीं चल पाता कि क्या एसेसरीज मैं लूँ और क्या नहीं लूँ। तो ये वाला वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप एक नए Car को परचेज करने जा रहे हैं तो ये वाला वीडियो प्लीज़ देख के जाइए। जो भी इंपॉर्टेंट एसेसरीज Top 5 है जो आपके Car के लिए इंपॉर्टेंट है उसको मैं बताया हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। वेल, दोस्तों ये है मेरी Thar और सबसे पहला एसेसरीज मैं बाहर की तरफ से शुरू करता हूँ जो कि है डोर वाइजर या फिर रेन वाइजर। ये पर्टिकुलर पार्ट आप देख रहे हैं ना, ये वाला पार्ट आपको कंपनी में ही वहाँ पे जब आप गाड़ी परचेज करेंगे वहाँ से परचेज कर सकते हैं। हालांकि आफ्टर मार्केट भी आता है, लेकिन जो आफ्टर मार्केट वाला रहता है बाहर की चीज़ों का मतलब क्वालिटी उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं रहता है एज कंपेयर टू जो कंपनी का जेन्युइन प्रोडक्ट आता है उसका। तो दोस्तों इसका बेसिकली वर्क यही है, बारिश के समय में जब भी आप विंडो को डाउन करेंगे ना तो अंदर की तरफ पानी नहीं आएगा। और ख़ास तौर पे बारिश में क्या होता है, पूरा भाप भाप पूरा यहाँ पे लग जाता है, पूरा जम जाता है और बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, अंदर में घुटन टाइप का भी फील होता है, कुछ दिखाई भी नहीं देता है। ऐसे में आप, आप यहाँ पे विंडो डाउन करेंगे और पूरा ग्लास एरिया मतलब हल्का सा खुल जाएगा एक आध इंच के लगभग, और उससे क्या होता है एयर इनटेक प्रॉपर रहेगा और ये भाप जो रहता है पूरा उड़ जाता है। खास तौर पे इसका यूज वही रहता है कि यहाँ से इस तरफ से कोई पानी वगैरह नहीं आता है, बारिश का जो छींटा रहता है वो नहीं आता है, और आपका यहाँ पे बैठे हैं तो कपड़ा वगैरह आपका नहीं भीगेगा। साथ ही साथ जो यहाँ पे विंडो के कंट्रोल होते हैं Thar में, हालांकि वहाँ पे है सेंटर में, लेकिन यहाँ पे जो विंडो के कंट्रोल रहते हैं ना डोर में, यहाँ पे पानी नहीं पड़ता और इलेक्ट्रिक चीज़ रहता है, कहीं ना कहीं पानी अगर पड़ेगा तो ये ख़राब हो जाएगा। तो ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और उतना ज़्यादा महंगा भी नहीं रहता ये। तो दोस्तों दूसरा इंपॉर्टेंट एसेसरीज है डोर क्लाइडिंग। दोस्तों आप देख सकते हैं डोर क्लाइडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ये डोर्स पे लगता है। देखिए कहीं ना कहीं मतलब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल इसलिए प्ले करता है, जब आप नए गाड़ी को परचेज करते हैं और ट्रैफिक वगैरह में शहर में चल रहे हैं ना, तो दोनों तरफ से आपके गाड़ी को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव रखता है। क्या होता है, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ रहता है, आप गाड़ी में ध्यान नहीं दे पाओगे। नया नया गाड़ी रहता है, भले आप पुराने ड्राइवर हो, फिर भी थोड़ा सा मतलब हड़बड़ी में क्या होता है नहीं ध्यान दे पाते हैं लोग और चलते हैं। साइड से मोटरसाइकिल वाले कभी दाहिने से निकलते हैं, कभी बाएं से निकलते हैं, सबको तेजी रहता है और साइड से लेग गार्ड वगैरह इस पर लग जाता है और यहाँ पे इम्पैक्ट आ जाता है और आपके पेंट को मतलब पेंट वगैरह उखड़ जाता है या फिर आपका डेंट लग जाता है और बहुत ज़्यादा मतलब दुख होता है उस समय। तो भाई साइड से बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव रखने के लिए ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट होता है। साथ ही साथ कहीं कंजेस्टेड एरिया में अगर आप पार्क कर रहे हो ना और अचानक से अपने डोर को ओपन करते हो, अमूमन लोग अचानक से ओपन करते हैं, तो जब आपका गाड़ी अचानक से ओपन होगा तो कहीं भी लगेगा ना तो आपके बॉडी पे ये डोर्स पे नहीं लगेगा, पहला इम्पैक्ट इसके ऊपर जाएगा और स्क्रैच या फिर डेंट होने से बच जाएगा। ये वाला भी एसेसरीज उतना ज़्यादा महंगा नहीं रहता है, बहुत अच्छा और बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। साथ ही साथ कई बार कई सारे कंपनी अपने कार्स पे उस पर मतलब ब्रांडिंग के साथ देते हैं, स्विफ्ट वगैरह लिख के, डिजायर लिख के, आई ट्वेंटी लिख के। तो ऐसे में ये वाला आपके लुक को भी इनहेंस करेगा, आपके बॉडी को भी अच्छा खासा सेफ रखेगा कार की। अब दोस्तों तीसरा इंपॉर्टेंट एसेसरीज बाहर के तरफ है, जो कि है मड फ्लैप। देखिए दोस्तों ये पार्टिकुलर पार्ट आप देख रहे हैं ना, इसको बोलते हैं मड फ्लैप। ये आपका फ्रंट में भी लगता है और रियर में भी लगता है। दोस्तों इससे लुक वगैरह तो कुछ इनहेंस नहीं होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये बारिश के मौसम में। जब आप गाड़ी को चलाते हैं बारिश के मौसम में और गंदगी रहता है, कीचड़ रहता है रोड पे और स्पीड में आप क्रॉस कर रहे हैं, तो क्या होता है कि पूरा कीचड़ आपके गाड़ी के बॉडी के ऊपर लग जाता है। और वैसे में क्या होता है कि ना, जब बारिश का सीजन रहता है वैसे भी लोग रेगुलर बेसिस पे अपने कार को वॉश नहीं कर पाते हैं। अब क्या होता है, जब आपके बॉडी पे लगेगा कार के, तो यहाँ पे लगेगा चाहे कहीं लगेगा, तो आप लॉन्ग ट्रिप पे जाएंगे, 25-50 किलोमीटर सफ़र करके आ रहे हैं, तुरंत आप गाड़ी धोएंगे नहीं, अब वो जम जाता है वहाँ पे और उसके बाद फिर रस्टिंग वगैरह शुरू हो जाता है और प्लस आपके गाड़ी को गंदा भी करता है। तो ये वाला एसेसरीज बहुत ज़्यादा सस्ता भी आता है और आपको पक्का लगवाना चाहिए, इससे आपका गाड़ी गंदा नहीं होगा, कोई कीचड़ नहीं आएगा ऊपर। अच्छा इंपॉर्टेंट एसेसरीज है। अब दोस्तों चौथा इंपॉर्टेंट एसेसरीज है अंदर की तरफ, जो कि है सीट कवर। दोस्तों सीट कवर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब भी दोस्तों आप नया गाड़ी को परचेज करते हैं, पता नहीं क्यों कुछ लोग तो सालों भर वही प्लास्टिक वाला जो कवर रहता है लगा के चलते हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, शो ऑफ करते हैं कि मेरा नया गाड़ी है। लेकिन दोस्तों जब आप गाड़ी परचेज करते हैं तो बच्चे क्या होते हैं, सबके घर पे बच्चे होते हैं और बच्चे आते हैं कार में बैठते हैं और सीट वगैरह जो फैब्रिक का सीट रहता है ना, टॉप मॉडल का तो बात अलग, उसमें लेदराइज सीट आते हैं, लेकिन जो लोअर मॉडल होते हैं ना उसमें फैब्रिक सीट आता है और सीट वगैरह पूरा गंदा कर देते हैं। प्लस कहीं ना कहीं फाड़ फोड़ देंगे, कट मार देंगे, तो बच्चों का क्या भरोसा। तो भाई ऐसे में ये वाला दिक्कत हो जाता है। और आपको ये वाला जो सीट कवर होते हैं ना, पक्का परचेज करना चाहिए। कंपनी से जो सीट कवर आता है उसका क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता है और प्रीमियम रहता है और काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टर्म में अच्छा चलता है। तो ये चीज़ पक्का आपको परचेज करना चाहिए। अब दोस्तों बढ़ते हैं पांचवा और आखिरी एसेसरीज की तरफ, जो कि है अगेन अंदर की तरफ मैट। देखिए दोस्तों मैट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यार। आप गाड़ी खरीद रहे हो पंद्रह लाख का, बीस लाख रुपए का, और गाड़ी का इंटीरियर बहुत ज़्यादा प्रीमियम, बहुत बढ़िया है, और नीचे की तरफ जब भी कोई एंट्री करता है, देखता है भाई, पैर रखेगा देखेगा इतना ज़्यादा गंदगी है। मैट का क्या रहता है ना सीन, जैसे अगर आप धूल धक्कड़ कीचड़ कुछ भी लेके आ रहे हो और मैट के ऊपर आपका पैर रहेगा तो आप इजीली जब घर पे पहुंचोगे इसको झाड़ दोगे, यहाँ से ऐसे निकाल के आप इजीली झाड़ सकते हो और झाड़ के बाहर से अच्छे से सफा कर सकते हो, ब्रश भी मार सकते हो। बाकी अगर मैट नहीं आप लगवा रहे हो तो डायरेक्ट यही जो अभी तो ये Thar है, तो Thar में क्या होता है थोड़ा ऑफ रोडिंग व्हीकल है तो ये प्लास्टिक का आता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बाकी जो कार आते हैं ना उसमें इस तरीके का आता है कपड़े का। अब ऐसे में यहाँ पे कीचड़ लगेगा, गंदगी लगेगा, पूरा बैठ जाएगा और कहीं ना कहीं फिर बॉडी को रस्ट करने लगेगा नीचे की तरफ से। तो ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एसेसरीज है, ये ज़्यादा महंगा भी नहीं आता। वैसे बाहर से आप इसको लगवा सकते हो, अंदर से भी लगवा सकते हो, आपका जैसा इच्छा। अगेन मैं कहूँगा कि अंदर वाला जो एसेसरीज रहता है कहीं ना कहीं बेहतर रहता है। तो दोस्तों ये था पूरा पांचों एसेसरीज जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वैसे इसके बाद भी कई सारे एसेसरीज आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अंदर में देखिए टेंपल ही है, वैसे मैं इसको एसेसरीज में नहीं काउंट करता हूँ, ये अपना अपना आस्था होता है, अपना अपना धर्म का आस्था होता है, ये जो जिस धर्म से बिलोंग करता है अपना लगाना चाहिए पक्का, अपना अगर आस्था है तो। बाकी कई सारे हैं जैसे स्टीयरिंग कवर हो गया, बॉडी कवर हो गया, और कई सारे एसेसरीज हैं। मार्केट में जाएंगे तो कई सारे एसेसरीज आपको मिलेंगे, लेकिन ये बेसिक इंपॉर्टेंट एसेसरीज थे। आशा करता हूँ आपको बढ़िया लगा होगा ये वीडियो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे अच्छे वीडियो के। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much for watching.